जिने आप लोगों को बता दिया कि हमारे घर पर फिर से लरका या लरकी आने वाले है यानि कि बेबी गल या बेबी बॉइ होने वाला है काफे सारे लोगों के कमेंट भी आएंगे कि ये लबली कहां से आए करके तो ये हमारी सासुजी का ना अब फिर से बीजी वाला सेडूल चनने वाल की गाई भैस को भी काटते हैं और इंसान को भी काटते हैं अब इवर्वान कैसे हैं आप सभी लोग उम्मीद करते हूं कि सभी लोग बरिया होंगे और मैं बिग्दम बरिया हूं चलिए आज की वीडियो की सुरवात भी कर लेते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप सभी बड़े लोगों को मेरा प्यार भ्रै पहला अगर चोटो को وسी वहां वाली दोस्त की याद आघाली अरहिए यहां पर खाना नहीं खा रहे है तो हमाप लोगं को दिखाते hai हमारी ही बबली की दोस्त कौन है करके मंभी-पापा काफी पहले कрал핫 वाल यहां बाहर बात न मी झाले Carbon और शाइत मेहग उटई थी तो अब इन महग सो गी है तो मेन गौसलि के ओर आ गई हमारी बबली की दोस्त दादि लोगों की नहां यह बच्छरी थी टो हम लोग न उसे यहां पर ले के आ गये हैं ताकि यह मास्तर करके इसके साद दोस्ती बनाए और यह लोग न खाने लग बैपली की दोस्त बनों गया आप इसका नाम क्यों हो गाप इसनी ही लबली एक अगर। तो इसका नाम हमें पता नहीं हम मत है और हम नियुक्त नाम यहाँ पर लबली रख डिया है जिकिद पता रहे हुआ झाल यहाँ की मिष्टवने जाने महाँ यहाँ पर पापा किल बना रहे हैं वसाली का सारा घास हम लोगों ने बाहर निकाल लिया है पहले हम लोग गाय को यहाँ पर बादते थे तो वो बार-बार खिरकी बंद कर दे रही है तो हम लोगों ने सोचे हम गाय को उपर कोने पर बादेंगे यहां पर सारा गाजियो और नौू रखा हुआ था तो वो हम लोगों ने बाहर पर रख दिया है और अब यहां पर पापा किल लगाएंगे तो अब इना उसी की तैयारी पर लगे हुए हैं एक बार पापा यहां पर किल बना रहे हैं फार्स टाम ना मैं इसको घास खाते वे देख रही हुए है तब से और ना इस घास भी नहीं खा रही थी और पानी भी नहीं पी ठी तो अब धोरा बहुत घास काने लगी है वो भी लबली की वज़े से हैंगाँ अलबू अलबू काटते हैं तो यहाँ पना हम लोग दुवा लगा देंगे जिसके वज़े से चराव थोड़ा गाय को कम काटेंगे कल मौसम काफी अच्छा था अच्छी सी धूप खिली हुई थी एकदम मस्तसा मौसम हुआ था लेकिन जंगलों में आग लगने की वज़े से फिर से आज मौस तो में काफी सारे घर बनाए रहते हैं काइब पर अंडे होंगे काइब छोटे-चोटे चूजे होंगे तो ना आग लगने की वज़े से ल्गर को भी नुकसान होता है और हम इंसानों को भी नुकसान होता है तो अपने थोड़ इसे मतलब के लिए न हमें जंगलों में और आप लोगों को ना हमारी वीडियोज में ज्यादा तर ऐसी राउंड लगते वे देखेंगे क्योंकि बीच बीच में गाय को देखने के लिए भी आते रहना परेगा हमारा गॉसाला घर से थोरा सा दूर है वैसे तो हम लोग ना घर पर ही बाते है लेकिन घर पर हमारी आप फोरा बंड जेजने वहाला है आप इसले बार तो बस मारी थी और इस बार एकर नमr HEY दी odpowलrift shocked मुमी ने यहां पर बटवारा कर दिया बच्यों का पापा इंदर बबली को बातने के लिए न किल ठोक रहे हैं तो यहां पर बबली जड़ने लगी है आवास है और ममी यहां पर बोल रहे हैं क्या बोल रहे हैं क्या हो गया इनको आप यहां अपना मेरे को नहीं लगती है अपको तर यह बताओ फिर शाप उसके अलावा किसी से नहीं बचो ही वह हैं तो ममी ने यहां पर बबली और लबली के लिए ना धुआ भी लगा दिया है जिसके उजे से ना उनको चराव नहीं काटे तो पहारू म नगाने के लिए कनिस्टेर का यूच क्या जाता है काफी जगह जो गय भैसु का गोभर होता है फिर उसे सुखाते है और उसके बात ना उसी से धुआ लगाते हैं पापा ममी भी हम लोग खेतों में पहुंचाएंगे उबर को ना हमारी लोकल लेंग्वेज में ना पवड कहा जाता है तो अब पवड हम लोगों को खेतों में पहुंचाना है आज का गोबर हम लोगों ने यहीं पर स्टोर कर लिया है और कुछ दिनों के लिए हम लोग सारा खातना यहीं पर रखेंगे क्योंकि हम लोग यहां पर मिर्ची की खेती करने वाले हैं तो जब तक ना मिर्ची के पौध होंगे तब यहां पर खात सूख भी जाएगा तब हम इन्हें मिर्ची के पौधों के लिए इस्तेमाल करेंगे बाकि उसके बाद का जो खाद होगा ना वो हम लोग और खेतों में पहुचाएंगे तो कुछ दिनों के लिए हम लोगों ने खात यहीं पर स्टोर करना है हमारे वहाँ भी सभी लोगों के खेत खाली हो गये हैं और खालेगे फिर हम लोग वापस लेगे आ जाएंगे तब तक ना तुम अपने वहाँ पर बाद लो तो हम लोगों लबली को यहीं पर बात रहे हैं और लबली के आदद अगर यहीं पर हो जाएगी तो हम लोग ना अपने पास भी रख लेंगे इसे हमारा गौसाला रोट के नीचे पर है तो रोट में जितनी बार भी गारिया चल रही है ना बबली काफी ज्यादा डर जा रही है क्योंकि इसने पुराने वाले अपने घर पर गारिया नहीं देखी है तो यह बार बार घबडा जा रही है तो इसको आदद बनाने में कुछ टाइम लगेगा और होता प्यार करने लग जाएगी अभी ना काफी टाइम बात ना गाई बच्छी वाला काम कर रहे है तो डर भी लग रहे है कहीं यह मारेगी तो नहीं करके क्योंकि नहीं नहीं है नंदाजा भी नहीं आ रहा क्या पता इससे गुसा भी आया होगा इसा सोच रही हूँ तो जहां अतकल मैंने इसे टच किया ना कुछ नहीं कर रह थी तो मुझे यह नहीं लग रहा हं कि मारने वाले होगी हम प्यार करेगे बबली कुस नहीं कर रही है बबली कहा है जो हमारे यूट्व फैमली आपको डेल सारा प्यार देंगे पहले हिमानी थी और अब बबली है रहे है क्या क्या मारते नहीं है नहीं नहीं यह भी दिखने में सेम हिमानी की कौपी लगती है तो सेम हिमानी जैसी लग रही है यह लंच बिनाने का समय भी हो गया है तो आज का लंच ना मुम्मी बना रहे हैं और मुझे काम दिया है महक का हात मुझ दोने का तो आज हम लोग महक को नहीं नहला रहे हैं क्योंकि मौसम खराब चल रहा है और आज थंड़ा भी हो रहा है बादल लगे हैं तो आज ना मैका से भात मुख दोएंगे विसाम के करीब पांच बत चुके हैं और मेरी तैयारी होगे फिर से गौसाली की ओर जाने के लिए तो आप लोग ना बोल हो गय देने के लिए बांकि गाय की देखवाल करने के लाएंगे लेकिन अभी गौसाली पर बहुत सारा काम बचा है बाहर पर घास वगयरा रखा था तो वह अंदर शिप्ट करना है तो अभी तैय जी को पूछते हैं कैसी है हमारी बबीता बबली कैसी है अच्छी है पसंद आग इसका नाम किया है बताओ लबली अब लड़के का अच्छी होता है तायजी आजाएगा लड़का अब बयाने वाली है तो आजाएगा लड़का अब लड़का नाम बने अब बनेगे अब बन गई अब क्या नाम रखा है मिष्टी दादी बने वो तो आप क्या बनूंगी भी आप नानी बनोगे अच्छी आहाँ अच्छी अपर देखो आज कल की बीबी आप वारी आशी है वहाँ पर ताओ जी काम पर लगे वे साम सफाई कर रहे हैं ताई जी यहां से बता रहे हैं अच्छी अच्छी लोगों के खेत में भी यहां प्यारे प्यारे गुलाब लगे हुए है और यह हलके बेबी पिंक कलर के हैं जो की दिखने में काफी ज्यादा सुन्दर लग रहे हैं जोपडि के भाग खुले जाएंगे गोमाताई है जोपरी बोला तो गाना वो ना दिया अब दूसरा शब्द दोच अब बबली तेरा मुबाइल के कुना यू?